हलो इगनू स्टूडेंट्स वालकम तो दे चानल जीपीएज बूक्स आज इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं एक बहुत इंपोर्टेंट जानकारी इगनू में अपने डिसेंबर 2022 टामेंड एग्जामिनेशन के लिए ओनलाइन फॉर्म आपके एग्जामिनेश स्टूडेंट की कुछ ग्वेरी की एंसस जो स्टूडेंट्स एग्जामिनेशन फ़र्म फिल अफिल अभ onion के लिए फ्रेंट्स उनको कुछ प्राब्लम का सामना करना पड़ रहा है जो वह फेस कर रहे है जब ग्फिल्दी करते हैं तो उनके सामने कुछ एर शो होते हैं उ के प्रोग्राम को पास करने के लिए चैनल पर आपको बहुत सारी वेल्यू एड़ वीडियो देखने को मिलेंगे और लेटेस जानकारी चलिए अब बात करते हैं प्राब्लम्स की बारे में फ्रेंट यहाँ पर मैं आपके सामने सभी प्राब्लम्स रीट करके बताने वाली हूँ अगर आप भी को रिलेट करते हैं तो वीडियो को विडाउट स्किप किये देखिएगा बहुत सदा हेलफुल आपके लिए होने वाली है अगर आप अपना कोर्स कोट चूज नहीं कर पा रहे हैं तो वो भी एक प्राब्लम है स्टूरेंट के बीच में जैसे कि ड्रॉप बॉक्स में आपको चूज करना होता है और आप नहीं कर पा रहें उसके बाद अनदर प्राब्लम है जब स्टूरेंट लॉग इन करने की कोशिश करते हैं पोर्टल पर तो एन्रोल्में नमबर नॉट फाउंड बताया जाता है या आपको बताया जाता है प्रोग्राम कोट नॉट फाउंड दोनों में से कोई भी एक एरर आ जाता है जब आप अपने examination form fill up का process complete करते हैं तो आप अपने date of birth fill up करते हैं तो वहाँ पर आपको invalid date of birth का भी एरर नजर आता है और पूरा examination form fill up करने के बाद जब आप आप relax फिल करते हैं कि मैंने examination form fill up कर दिया और आप status चेक करते हैं तो वहाँ पर payment status note shown आपके payment हो जाने के बाद आपके पैसे कर जाने के बाद examination form fill up होने के बाद भी आपको दिखाया जारेगा वहाँ पर आपके payment का status वहाँ पर आपको show नहीं हो रहा तो ये कुछ problems हैं जो आज हम आपके लिए solution लेकर आए हैं इसके लिए आपको वापस जाना होगा आपके examination form के portal पर यहाँ पर आप देखिये बहुत ही dark और bold letters में यहाँ पर बताया गया है in case the validity of the registration shown as invalid courses ये भी एक problem है for which you are eligible for appearing in the December 2022 time and examination is are not reflected in the drop box you have to contact registrar srd on email registrar srd at ignu.ac.in ठीक है आप phone भी कर सकते हैं बट मैं आपको suggest करूँगी कि ignu में अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई भी problem face हो रही है not even the examination form fill up process या कुछ भी तो आपका जो best option है ignu से conversate करने का वो email है आप उन्हें email send कीजिए आपके regarding जो भी problem आप face कर रहे हैं जो भी जानकारी आप जाते हैं so sending email is the best way ठीक है तो आप यहां से इसको copy कर सकते हैं या लिख सकते हैं registrar srd at ignu.ac.in उसके लिए फिर आपको आपका email id open करना है जो भी आपका working condition में email id है जो आपने ignu में provide कराया है या x y z कोई भी email id आप अपना open कर सकते है email जो यहां पर आपको given है वो आप यहां पर लिख देंगे subject में आपको जो भी problem face हो रही है payment status not shown है invalid date of birth है program code not found enrollment number not found not able to choose your subject code और course code any problem you are facing तो आप वो यहां पर लिखेंगे subject में और यहां पर फिर आप अपना पूरा email लिखेंगे और बताएंगे कि आपको क्या problem face हो रही है उसको आप resolve करने के लिए उन्हें request करेंगे तो आप इसको लेकर बिल्कुल भी घबराएं नहीं अभी बहुत समय है ignu में बहुत बड़ी संख्या में students examination में appear करते हैं admission लेते हैं अपने degree courses को complete करते हैं कभी ignu में online process में आपको problem आती है तो इसके लिए आप बिल्कुल भी घबराएं नहीं आप एक simple email कर सकते हैं email address आपको बता दिया गया है examination form में ही आपके given है और आप easily अपने जो भी problem है उसे resolve करा सकते हैं या उसको जान सकते हैं कि वो कब तक resolve होगा so I hope यह आपके लिए video informative रही होगी friends इगनू से जड़ी हुई किसी भी latest जानकारी के लिए आप channel से बने रहें thank you for watching the video till end stay tuned with the channel for more updates